एक और जहां पूरी दुनिया के बैग्यानिक कोरोना वायरस की वैक्सीन ढूलने में लगे हैं तो वहीं टेकसास यूनिवरसिटी के बैग्यानिकों ने दावा किया है कि उट की एक प्रजाती लामा में ऐसी छम्ता बिक्सित कर ली है जो कोरोना वायरस को रूकने में धावे ने दुनिया के सामने एक नई उमीद जगा दी है दरअसल टेक्सास युणिवरसिटी ने एक बयान जारी किया है जिसमें बैज्यानिकों के हावाले से कहा गया है कि चार साल के लामा में करोणा वालेस से लरने की सकती है। बैग्यानिकों ने इस लामा को विंटर नाम दिया है। रिसर्चर्चर्ज की एक टीम, National Institute of Health और बेल्जियम की गेंटर युनिवर्सिटी बहुत दिनों से ऐसी एंटिबोडी की तलास में थी। जिन्होंने सालों पहले आये सार्स या मर्स जैसे वायरस का मुकाबला किया था इसके लिए बेल्जियम के ग्रामीन इलाकों में पाये जाने वाले लामा और भेर पर सोध किया जा रहा था। बैग्यानिकों का दावा है कि विंटर नाम के इस लामा के खून से ऐसी एंटिबोडी बनाई जा सकती है जो मानब पोशिकाओं को कोरोना वायरस से बचा सकता ह बिमार परने पर ये लामा दो अलग अलग प्रकार के एंटिबोडी का उत्पादन करते हैं इन में से एक एंटिबोडी ठीक वैसी ही होती है जैसी इंसानों के इम्यून सिस्टम से बनती है जबकि दूसरी एंटिबोडी बहुत छोटी होती है ये एंटिबोडी कोरोना वा अन तक इसका मानब परिक्षन शुरू करने की भी उमीद जताई जा रही है